देश की आर्थिक राजधानी mumbai से एक बेहद हैरान कर देने वाली, रिश्तों का ही कत्ल कर देने वाली घटना सामने आई है। यहाँ एक महिला ने अपने बेटे के साथ मिलकर बैंक मैनेजर पति को सातवीं मंजिल से नीचे फेंक दिया। दोनों ने ही इस मामले को आत्महत्या का रंग देने का प्रयास भी किया। हालांकि पुलिस द्वारा कड़ाई से की गई पूछताछ के बाद दोनों टूट गए और अपना गुनाह कबूल कर लिया। शुक्रवार शाम दोनों को पुलिस ने अरेस्ट कर लिया है।
रिश्तों का ही कत्ल करने वाली यह दर्दनाक घटना शुक्रवार को mumbai के पश्चिम वीरा देसाई रोड स्थित सिडबी क्वार्टर में सुबह चार बजे से चार बजकर चौवन मिनट के बीच हुई है। मृतक की पहचान चौपन वर्षीय संतनु कुमार शेषाद्री के रूप में हुई है। वह small industry development bank of India में असिस्टेंट जनरल मैनेजर की पोस्ट पर कार्यरत था। सातवें फ्लोर से गिरे शव को देख मॉर्निंग वॉक पर गए पड़ोसियों ने फोन कर पुलिस को इसकी सूचना दी। मामले की जांच कर रहे अंबोली पुलिस स्टेशन के इंस्पेक्टर अब्दुल रऊफ ने बताया कि हमने संतनु कुमार शेषाद्री की हत्या के आरोप में उनकी बावन वर्षीय पत्नी जयशीला शेषाद्री और छब्बीस वर्षीय बेटे अरविंद को अरेस्ट किया है। पुलिस अधिकारियों के मुताबिक आरोपियों ने कबूल किया कि वे मृतक से तंग आ चुके थे, क्योंकि वह परिवार पर ध्यान नहीं देता था, उन्हें घर खर्च नहीं देता था और अक्सर छोटी छोटी बातों पर झगड़ा करता था। जांच में यह भी सामने आया है कि आरोपी बेटे अरविंद ने दो साल पहले इंजीनियरिंग कंप्लीट की है और हायर स्टडीज़ के लिए कनाडा जाना चाह रहा था, लेकिन संतनु कुमार उसे पैसे नहीं दे रहे थे। इसी वजह से गुरुवार शाम को तीनों के बीच झगड़ा हुआ था। इसके बाद मां और बेटे ने मिलकर संतनु कुमार को मारने का प्लान बनाया।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।